दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम NewsManthan के साथ मैं उर्मिलेश। और, और दोस्तों आज 31 दिसंबर है। 31 दिसंबर 2022 का आखिरी दिन। कल सुबह से 2023 में हम आप सब प्रवेश करेंगे। आज हम भारतीय राजनीति के हिसाब से कैसा रहा 2022 और कैसा रहेगा 2023, इस पर एक आकलन पेश करेंगे। हमारा मानना है कि भारतीय राजनीति के लिहाज से वर्ष 2022 कोई बहुत चमत्कारिक साल नहीं रहा। इसमें काफी कुछ जो बदलने की अपेक्षा लोग करते हैं आमतौर पे, बेहतर बदलाव, बेहतर चीजें इमर्ज करने की, वैसा कुछ नहीं दिखा। इसे यह भी नहीं कहा जा सकता है कि दशक या दशकों के बीच ये एक उल्लेखनीय साल हो, बिल्कुल नहीं। एक नॉर्मल सा साल आया और गुजर गया। घटनाएँ घटी, छोटी घटनाएँ, बड़ी घटनाएँ, और 365 दिन जब हो तो जाहिर है घटना तो हर दिन घटती है, असंख्य घटनाएँ घटती हैं। लेकिन दोस्तों अगर देखा जाए राजनीतिक स्तर पर, राष्ट्रीय राजनीति में, तो सत्ताधारी भारतीय जनता पार्टी ने लगातार लगातार कई विधानसभाई चुनावों को जीता और राष्ट्रीय राजनीति में उसका वर्चस्व कायम रहा। हां, कुछ एक राज्यों में वह हारी भी। कांग्रेस के नेता राहुल गांधी अपनी 3500 किलोमीटर लंबी भारत जोड़ो यात्रा पर निकले। वह नए वर्ष के पहले महीने में अपनी यात्रा का जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में समापन करेंगे। इस यात्रा से उनकी राजनीतिक शख्सियत उभरी है, इसमें कोई दो राय नहीं। उन्होंने लोगों को आकर्षित किया है। सत्ताधारी भारतीय जनता पार्टी और टीवी पुरम ने मिलकर उनकी पप्पू वाली जो छवि बनाई थी उसे तोड़ने में वो कामयाब हुए हैं। कांग्रेस का दावा है कि राहुल की यात्रा का मकसद है भारत को जोड़ना और नफरत को खत्म करना। दोस्तों, अपनी तमाम मुश्किलों और जटिलताओं के बावजूद भारत तो हमेशा जुड़ा हुआ है, उसे जोड़ने की जरूरत नहीं है, वो तो जुड़ा हुआ है। कश्मीर से कन्याकुमारी तक और अवाम के कारण जुड़ा हुआ है, लोगों के कारण जुड़ा हुआ है, ये राजनेताओं नौकरशाहों के बल पर नहीं जुड़ा है। हाँ, बीते कुछ वर्षों से देश में नफरत का साया जरूर बढ़ा है। हालाँकि नफरत नई नहीं है, हमारे समाज में ये पहले से, कहीं वो जाति के स्तर पर है, कहीं धर्म संप्रदाय के स्तर पर, तो कहीं छुआछूत के स्तर पर है। आरएसएस भाजपा ने इसे राष्ट्रव्यापी बनाकर अपनी राजनीतिक कामयाबी को की एक तरह से कुंजी से बना लिया है। ये उसका भरोसेमंद टूलकिट बन गया है। कांग्रेस दावा कर रही है कि राहुल की पदयात्रा उस नफरत को खत्म कर भारत को और ज्यादा जोड़ेगी। दोस्तों, नफरत सिर्फ एक या दो यात्रा से नहीं खत्म होने वाली है, क्योंकि ये सिर्फ सियासत में नहीं है, हमारे समाज में भी है। अगर इसे क्रमशः खत्म या कम किया जा सकता है तो सिर्फ और सिर्फ राजसत्ता के जरिए ही, यानी राजसत्ता जब नफरत और विभाजन के विरोध वाली सकारात्मक और समावेशी राजनीतिक शक्तियों के हाथ में होगी, तभी इसे क्रमशः कम और फिर खत्म करने का निर्णायक अभियान चलाया जा सकता है। इस अभियान में हमारी संवैधानिक, शासकीय और शैक्षिक सांस्कृतिक संस्थाओं की सबसे अहम भूमिका होगी, जो आज नफरत और विभाजन की राजनीतिक सत्ता के आगे पूरी तरह नतमस्तक हैं, पूरी तरह नतमस्तक हैं। इसका मतलब साफ है कि नफरत और विभाजन की राजनीति पर निर्णायक लगाम तभी लगेगी जब चुनाव में ऐसी शक्तियों की जीत हो जो संविधान को सर्वोपरि मानती हों और नफरत विभाजन के खात्मे के लिए वो प्रतिबद्ध हों। सीधे शब्दों में कहें तो संसदीय चुनाव में ऐसी शक्तियों की जीत के बगैर ये काम संभव नहीं है। पदयात्राएं या सभाएं माहौल बना सकती हैं, पर बड़े निर्णायक कदम तो राजसत्ता के स्तर पर ही संभव होंगे। इस लिहाज से देखें तो 2022 ने एक बार फिर यह साफ किया है कि लोकतंत्र में कोई भी पार्टी अपराजेय नहीं है, बशर्ते समाज सचेत हो, जनता जागरूक हो और पार्टियां जनता के बीच सक्रिय हों। 2022 में सात राज्यों में विधानसभा चुनाव हुए। ये राज्य थे गोवा, पंजाब, उत्तराखंड, मणिपुर, उत्तर प्रदेश, गुजरात और हिमाचल। इसके अलावा दिल्ली के एमसीडी चुनाव भी हुए। इसमें दो के अलावा सभी पाँच राज्यों में भाजपा की सरकारें बनी। कांग्रेस को हिमाचल से संतोष करना पड़ा और आम आदमी पार्टी ने पंजाब जैसे महत्वपूर्ण सूबे की सत्ता पर कब्जा करके सूबाई राजनीति में नया रोमांच पैदा किया। डबल इंजन की सरकार बनाने के आह्वान के बावजूद भारतीय जनता पार्टी यहाँ की 117 सीटों में सिर्फ दो सीटें जीत सक, जीत सकी। सत्ताधारी रही कांग्रेस सत्ता से बेदखल हो गई। आपने दिल्ली के एमसीडी चुनाव में भाजपा को अपदस्थ कर दिया। यह भी कुछ कम चमत्कारिक नहीं था। एक पार्टी जिसे भाजपा की बी टीम कहा गया, उसने ए टीम को हरा दिया। 2022 के इन चुनावों ने साबित किया कि भाजपा अपराजेय नहीं है, विपक्ष उसे हरा सकता है। जनता ने आँख नहीं मूंदा है। अभी तक वह किसी राजा की तरह किसी, अगर देखा जाए तो अभी तक वो किसी राजा की प्रजा नहीं बनी है। डेमोक्रेसी का सेंस कायम है, मिजाज ज़रूर मुरझा सा गया है। इसी माहौल के बीच दोस्तों सन 2023 में 10 विधानसभाओं के चुनाव होंगे। नौ की सूची आधिकारिक तौर पर तैयार है और दसवें राज्य के रूप में जम्मू कश्मीर की भी पूरी तैयारी है। दस राज्यों के ये चुनाव 2024 के बड़े मुकाबले यानी संसदीय चुनाव के सेमीफाइनल की तरह होंगे। तैयारी के मामले में भारतीय जनता पार्टी का दोस्तों कोई जोड़ नहीं है। वो शासकीय काम से ज़्यादा चुनाव का काम अपने आकर्षक इवेंट मैनेजमेंट पर ज़ोर देने वाली पार्टी है। 2023 में जिन 10 राज्यों में चुनाव होंगे वे हैं त्रिपुरा, मेघालय, नागालैंड, कर्नाटक, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, मिजोरम, राजस्थान, तेलंगाना और जम्मू कश्मीर। त्रिपुरा, मेघालय, नागालैंड और कर्नाटक के चुनाव 2023 के पूर्वार्ध में होंगे, फरवरी से मई के बीच। लेकिन छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, मिजोरम, राजस्थान और तेलंगाना के चुनाव नवंबर दिसंबर के बीच होंगे। कश्मीर के बारे में अभी तक किसी शेड्यूल का संकेत नहीं है, पर चुनाव का 2023 में होना लगभग तयशुदा है। भारतीय जनता पार्टी 2024 के संसदीय चुनाव से पहले जम्मू कश्मीर में निर्वाचित सरकार बैठाने की उपलब्धि भी अपने चुनाव प्रचार में शामिल करना चाहेगी। 2022 में दोस्तों देश ने सत्ताधारी दल और विपक्ष की चुनावी तैयारी और चुनाव प्रचार के अंदाज की दो तस्वीरें देखी हैं, जहाँ भाजपा अपने पूरे धन बल के साथ चुनाव जीतने के लिए अपना सब कुछ झोंकती नजर आई, तो मुख्य विपक्षी पार्टी कांग्रेस के चुनाव प्रचार की अलग-अलग दो तस्वीरें दिखीं। हिमाचल में उसने पूरे दमखम के साथ चुनाव लड़ा, लेकिन गुजरात में पार्टी हर स्तर पर सुस्त और पस्त नजर आई। अब तो उसके जीते और हारे विधायक भी पार्टी नेतृत्व की सुस्ती और पस्ती का जिक्र अपने शब्दों में कहते नजर आ रहे हैं। इंडियन एक्सप्रेस को दिए एक अपने खास इंटरव्यू में कांग्रेस के विधायक जिग्नेश मेवाणी ने लगभग दुखी होते हुए कहा कि मुझे समझ में नहीं आया कि हमारी पार्टी ने चुनाव प्रचार अभियान में मेरा उपयोग क्यों नहीं किया। मेवाणी गुजरात की वडगांव सीट से दोबारा चुनाव जीते हैं। गुजरात जैसे बड़े और राजनीतिक रूप से महत्वपूर्ण राज्य में बुरी तरह हारने की वजह बताते हुए कांग्रेस के आधिकारिक प्रवक्ता ने दावा किया कि इस बार पार्टी के खराब प्रदर्शन के लिए अगर कोई जिम्मेदार है तो प्रदेश का नेतृत्व जिम्मेदार है, स्थानीय नेतृत्व जिम्मेदार है। लेकिन दोस्तों, प्रवक्ता ने इस बात को पूरी तरह खारिज किया कि केंद्रीय नेतृत्व, खासकर नेहरू गांधी परिवार के सदस्यों के चुनाव प्रचार से लगभग दूर रहने के चलते पार्टी का ये बुरा हाल हुआ है।
गुजरात में बाहरी नहीं, अनेक कांग्रेस नेता भी आज अपने चुनाव प्रचार के तौर तरीके की जमकर आलोचना कर रहे हैं और इस हार की ज़िम्मेदारी वो केंद्रीय नेतृत्व पर थोप रहे हैं। बस फ़र्क यह है कि वो अनौपचारिक बातचीत में, प्रेस में आने से वो डरते हैं कि उनके खिलाफ कार्रवाई हो जाएगी। लेकिन दबी जुना, दबी ज़ुबान से हर कोई कह रहा है कि न जाने कांग्रेस ने गुजरात में चुनाव क्यों नहीं लड़ा, ठीक से क्यों नहीं लड़ा। दोस्तों, कुछ तो प्रधानमंत्री मोदी के चुनाव प्रचार के अभियान की तारीफ़ तक कर, कर रहे हैं। लेकिन वही कांग्रेस हिमाचल में चुनाव जीत गई, जहाँ उसका संगठन और प्रचार अभियान दोनों पुख्ता थे। राहुल जी वहाँ नहीं जा सके, पर प्रियंका ने छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल आदि के साथ तकरीबन दस एक सभाएँ वहाँ पर की। निश्चय ही गुजरात और दिल्ली एमसीडी में बेहद निराशाजनक प्रदर्शन के बाद हिमाचल कांग्रेस के लिए एक तरह का सांत्वना पुरस्कार था। इन सभी चुनावों से विपक्ष को सबक लेने की ज़रूरत है। अगर वो अपनी गलतियों से सबक नहीं लेता तो इतिहास उसे बहुत कड़वा सबक सिखाएगा दोस्तों, इसमें कोई दो राय नहीं है। सवाल उठता है, क्या विपक्षी दल 2023 की चुनावी जंग के लिए तैयार नज़र आते हैं? आज की तारीख में देखें तो कर्नाटक और छत्तीसगढ़ में तो कांग्रेस ने अपनी तैयारी शुरू कर दी है, लेकिन राजस्थान जैसे अहम प्रदेश में जहाँ कांग्रेस अभी सत्ता में है, भाजपा की आसन्न चुनौती को लेकर वो बहुत गंभीर नहीं नज़र आती। पिछले दो ढाई साल से मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के मुख्यमंत्रित्व को चुनौती देने वाले कांग्रेस के असंतुष्ट नेता सचिन पायलट समय समय पर अपना बागी सुर तेज करते आ रहे हैं। राहुल गांधी की पदयात्रा के राजस्थान में दाखिल होने से पहले केंद्रीय नेतृत्व की तरफ़ से बीच बचाव की कोशिश ज़रूर की गई, पर दोनों नेताओं के गुटों के बीच स्थायी शांति नहीं है। आज भी राजस्थान में भाजपा भी सांगठनिक स्तर पर गुजरात की तरह व्यवस्थित नहीं दिख रही है, पर चुनाव में मोदी और शाह के उतरने के साथ उसकी हालत वही नहीं रहेगी जो आज है। ऐसे में कांग्रेस के पास क्या विकल्प है? ऐसे में राजस्थान कांग्रेस के लिए दोस्तों बहुत बड़ी चुनौती है। अगर केंद्रीय नेतृत्व ने गंभीरता नहीं दिखाई तो राजस्थान के रेगिस्तानी अंधड़ में पार्टी के पूरी तरह भटक जाने से कोई उसको बचा नहीं सकता। उत्तर और मध्य भारत में कांग्रेस के लिए फ़िलहाल एक ही प्रदेश है जहाँ वो 2023 के चुनाव के लिए ज़्यादा समर्थ और चुस्त नज़र आ रही है, और ये छत्तीसगढ़ है। लेकिन भाजपा और उसकी केंद्र सरकार चुनाव से पहले छत्तीसगढ़ में कांग्रेस के लीडरशिप को परेशान और अस्त व्यस्त करने की हर संभव कोशिश कर रही है ताकि चुनाव से ऐन पहले उसका ध्यान बंट जाए। हाल ही में मुख्यमंत्री बघेल के सीएम सेक्रेटेरिएट में काम करने वाली वरिष्ठ अधिकारी सौम्या चौरसिया और राज्य के कुछ अन्य अफसरों की ईडी द्वारा गिरफ्तारी इसके ठोस उदाहरण है।
इसके बावजूद किसानों, युवाओं, पिछड़े वर्ग और आदिवासियों के बीच बघेल सरकार का ग्राफ चढ़ा हुआ है। भाजपा के लिए छत्तीसगढ़ एक वाकई बहुत मुश्किल सूबा है। आरक्षण के नए सरकारी फार्मूले पर राजभवन के रवैये ने भी भाजपा को आदिवासियों और पिछड़ों की नज़र में संदिग्ध बना दिया है। पड़ोस के मध्य प्रदेश को गुजरात की तरह ही आरएसएस भाजपा ने बड़े पैमाने पर भगवाकृत कर रखा है, यानी सेफ्रनाइज कर रखा है। कांग्रेस नेतृत्व यहाँ सॉफ्ट हिंदुत्व की लाइन पर चलने को अपनी स्वाभाविक रणनीति के तौर पर लेता दिख रहा है। नेतृत्व के स्तर पर भी मध्य प्रदेश में कांग्रेस के पास अपेक्षाकृत युवा नेतृत्व नहीं है। सिंधिया पहले ही भाजपा में हो चुके हैं। कांग्रेस की असल बागडोर अब भी दो बुजुर्ग नेता ही संभाल रहे हैं, कमलनाथ और दिग्विजय सिंह। दोनों अनुभवी नेता हैं, पर पूरे देश में, पूरे देश ने देखा है, पूरे देश ने देखा है कि सन 2018 में सरकार बनाने लायक काम चलाऊ बहुमत पाने और सरकार का गठन होने के बाद भी कांग्रेस अपनी सरकार नहीं बचा सकी। उसके विधायकों को तोड़कर भाजपा ने अपनी सरकार बना ली। ये सब कमलनाथ और दिग्विजय सिंह के रहते हुए हुआ। मध्य प्रदेश में आज का सीन 2018 और 2020 से बिल्कुल अलग नहीं है। कर्नाटक में निस्संदेह कांग्रेस मजबूत स्थिति में है, पर इसमें केंद्रीय नेतृत्व की खास भूमिका नहीं है। ये स्थानीय यानी प्रांतीय नेतृत्व के चलते है। पूर्व मुख्यमंत्री सिद्धारमैया और डी शिव कुमार दोनों ताकतवर नेता हैं। पार्टी अध्यक्ष खड़गे का भी ये अपना प्रदेश है। ऐसे में कर्नाटक में कांग्रेस अपना झंडा गाड़ सकती है, बशर्ते बशर्ते मुख्यमंत्री पद को लेकर सिद्धारमैया और शिव कुमार आमने सामने न आ जाएं। आपसी सहमति और सद्भाव से नेतृत्व को, नेतृत्व का यह मसला पहले ही तय हो जाए तो कांग्रेस मजबूती से लड़ सकती है। तेलंगाना में टीआरएस के खिलाफ भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस दोनों लड़ेंगे, पर टीआरएस का पलड़ा फिलहाल भारी नजर आ रहा है। हां, टीआरएस के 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 चंद्रशेखर राव कब क्या करेंगे, खासकर मैं पार्लियामेंट्री इलेक्शन की बात कह रहा हूं, ये कोई नहीं बता सकता। जहां तक अन्य राज्यों का सवाल है, विपक्ष की तैयारी कुछ खास नजर नहीं आ रही है। भारतीय जनता पार्टी आगे दिख रही है। इसका मतलब साफ है कि भाजपा को शिकस्त देनी है तो विपक्ष के सभी सेकुलर दलों को एकजुट होना होगा। अपने संकीर्ण सांगठनिक स्वार्थों को दरकिनार कर उन्हें व्यापक राष्ट्रीय हित में काम करने पर राजी होना होगा। पर पदयात्रा पर निकले राहुल गांधी हों या उनके बड़े राजनीतिक सलाहकार, इस मामले में उनका रुख साफ नहीं है। वे बार-बार अपने बयानों में क्षेत्रीय दलों को विजनलेस यानी नजरिया विहीन बताकर उन्हें नाराज कर रहे हैं। कांग्रेस अपने को एकमात्र विजन वाली विपक्षी पार्टी मान रही है। इसके नतीजे भी देखने को मिल रहे हैं। तमिलनाडु के स्टालिन, एनसीपी की सुप्रिया सुले और शिवसेना के आदित्य ठाकरे के अलावा अभी तक उनकी पदयात्रा में कांग्रेस आह्वान के बावजूद कोई बड़ा विपक्षी नेता, कोई बड़ा विपक्षी स्टॉलवर्ट शामिल नहीं हुआ है। विपक्ष के मुख्य दल कांग्रेस और अन्य सेकुलर विपक्षी दलों का ये गैर दोस्ताना रिश्ता दोस्तों देश की भावी राजनीति को लेकर सवाल उठाता है। क्या इसी रिश्ते और समीकरण पर विपक्ष भाजपा जैसी बड़ी ताकत का मुकाबला कर सकेगा? कांग्रेस क्यों नहीं समझती दोस्तों कि राहुल की पदयात्रा के बावजूद कांग्रेस देश को मोदी का विकल्प अपने बल पर नहीं पेश कर सकती। मोर्चेबंदी या गठबंधन जरूरी है। सामाजिक स्तर पर देखें तो अपर कास्ट अब भाजपा के पास है। अपने अपर कास्ट में भाजपा ने ओबीसी, आदिवासियों और दलितों के एक हिस्से को भी जोड़ा है, लेकिन कांग्रेस का सारा जोर अपर कास्ट को अपने साथ जोड़ने पर है। उसको लगता है कि अपर कास्ट जैसे ही उसके साथ जुड़ जाएगा, माइनॉरिटी कम्युनिटी का वोट भी उसको मिलेगा। क्या वो पिछड़ों दलितों की अवहेलना और उन्हें दरकिनार करने की कीमत पर भाजपा को हराने की सामाजिक ता-, ताकत हासिल कर सकती है? कांग्रेसी सलाहकारों के चश्मे इस सवाल का जवाब ढूँढने में अब तक नाकाम है। 2022 की दरअसल यही कहानी है दोस्तों। देखिए 2023 में ये कहानी किधर मुड़ती है। दिशा का भटकाव जारी रहता है या विपक्षी एकता की कोई चमत्कारी तस्वीर उभरती है। दोस्तों, ये हुई हमारी आज की कहानी। चलते चलते हम अपनी एक दूसरी स्टोरी भी आपको पेश कर रहे हैं। 2022 में देश की प्रगति का एक खाका दावा किया जाता रहा है सरकार की तरफ से, देश बहुत तरक्की कर गया है। टीवी पुरम पर आता है कि जल्दी ही देश विश्वगुरु बन जाएगा, पर वैश्विक स्तर पर भारत की क्या स्थिति है, प्रामाणिक आंकड़ों की रोशनी में आइए दो, दोस्तों देखिए इन सूचकांकों को। 2022 के कुछ सूचकांक क्या बताते हैं। ग्लोबल हंगर इंडेक्स में भारत 121 मुल्कों की सूची में 107वें नंबर पर है। प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में 180 मुल्कों की सूची में 150वें नंबर पर है। डेमोक्रेसी के इंडेक्स में 167 देशों की सूची में भारत 46वें नंबर पर है। और संयुक्त राष्ट्र संघ के मानव विकास सूचकांक में एक सौ इक्यानवे देशों की सूची में 132वें नंबर पर है। कोविड रिस्पांस सूचकांक में वो 86वें नंबर पर है। वैश्विक युवा विकास सूचकांक में एक 122वें नंबर पर है। वैश्विक खुशहाली सूचकांक में 146 देशों की सूची में 136वें नंबर पर है। लेकिन दोस्तों, फिर भी कहेंगे कि हमें निराश होने की ज़रूरत नहीं है। लोकतंत्र अगर बचा है, अगर लोकतंत्र का एक ढांचा भी बचा है, तो हो सकता है कि इसमें संजीवनी संजीवनी कहीं से आ जाए और पौधे लहलहाने लगे लोकतंत्र के। 2023 के लिए आप सबको बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएँ। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।